हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं फिर उपस्थित हूँ आप सबके समक्ष King John and the Abbot of Canterbury का दूसरा पार्ट लेकर के। आपको ये कहानी याद है या नहीं? इसके पहले पार्ट में हम लोगों ने देखा था कि एक राजा है king John, इंग्लैंड का राजा, और एक अबॉट है, पादरी कंटेबरी का, एंड उसका शेपर्ड यानी चरवाहा। तो कहानी इन तीनों के बीच में ही है। बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी थी बच्चों, आप सभी को याद है ना? नहीं याद है कोई बात नहीं, हम लोग कुछ सवालों से इसको रिकैप कर लेते हैं। पहला सवाल है, What were the three questions asked by King John to the abbot? कौन से वो तीन सवाल थे जो king John ने अबॉट से पूछे थे? कौन कौन से थे वो तीन सवाल? वो तीन सवाल थे। पहला था how long shall he live, कि king John ने अबॉट से पूछा था कि वो कितने दिन जीवित रहेगा। दूसरा सवाल था how soon shall he ride round the whole world, कितनी जल्दी king John पूरी दुनिया का चक्कर लगा सकते हैं। तीसरा सवाल था अबॉट के लिए what he thinks, कि king John क्या सोचते हैं। और who went to see King John in place of the abbot and why? King John के पास कौन गया अबॉट की जगह पर, यानी अबॉट तो नहीं गए, और क्यों गया वो? शेपर्ड यानी वो चरवाहा। The shepherd went to King John in place of the abbot because they look alike. King John के पास वो शेपर्ड गया अबॉट के प्लेस पर क्योंकि वो शेपर्ड और अबॉट दोनों एक जैसे ही दिखते थे। तो शेपर्ड ने क्या किया था बच्चों, याद है? शेपर्ड ने अबॉट का गाउन, उसकी टोपी, उसका घोड़ा, उसके जितने भी नौकर चाकर थे, यहाँ तक कि उसकी सोने की छड़ी भी उससे उधार ले ली और वो नौकर चाकर की लंबी सेना के साथ इंग्लैंड के लिए king John से मिलने के लिए रवाना हो गया। अब उसके आगे का पार्ट हम लोग इस सीन टू, सीन थ्री में देखेंगे। Scene one and scene two हमने पहले वीडियो में ही कवर अप कर लिया था। अब हम लोग आगे पढ़ते हैं। Scene three at King John's court. चूंकि अब शेपर्ड अबॉट के वेश में king John से मिलने के लिए पहुंच गया इंग्लैंड। अब वहां पर वो कि-, king John के राज दरबार पर पहुंचा। king John ने उसका स्वागत किया, कहा welcome sir Abbott, sir Abbott आपका स्वागत है।
It is a good thing that you have come back ये बहुत अच्छी बात है कि आप वापस आए। बट लेकिन if you fail to answer my three questions लेकिन आप मेरे तीन सवालों का जवाब देने में असफल रहें तो I shall cut your head तो मैं आपका सर काट दूँगा। The shepherd shepherd ने कहा जो कि अबॉट के वेश में था। I am ready to answer them O king ओ महान राजा, मैं उन तीनों सवाल के जवाब देने के लिए तैयार हूँ। king John कहते हैं इंडीड इंडीड ज़रूर ज़रूर। And he laughs to himself और वो खुद में ही हंसने लगे king John क्योंकि वो जानते थे कि अबॉट उनके सवाल का जवाब नहीं दे पाएगा। वेल, तो चलिए तब आंसर my first question मेरे पहले सवाल का जवाब दीजिए। How long shall I live मैं कितने दिन जीवित रहूँगा? Come you must tell me today itself और इसका जवाब आपको आज ही मुझे देना होगा। शेपर्ड ने कहा you shall live until the day that you die तुम उस दिन तक जीवित रहोगे जब तक कि तुम मर नहीं जाते। And not one day longer और उससे एक दिन भी ज़्यादा जीवित नहीं रह पाएँगे। And you shall die when you take your last breath और आप तब मरेंगे जब आप अपनी अंतिम साँसें लेंगे। And not one moment before और उससे एक दिन भी पहले नहीं। ये आंसर सुन करके king John हंसने लगे। बहुत ही चालाकी से शेपर्ड ने king John के सवाल का जवाब दे दिया और नहीं भी दिया, है ना? एंड king John ने कहा you are witty I see तुम बहुत ही चालाक हो। But we will let that pass and say that your answer is right चलो हम ये पहले सवाल को जाने देते हैं और कहते हैं कि तुमने जो आंसर दिया वो सही है। And now tell me how soon I may ride round the world अब चलो मुझे इसका जवाब दो कि मैं कितनी जल्दी पूरी दुनिया का चक्कर लगा के आ सकता हूँ। शेपर्ड ने कहा you must rise with the sun and you must ride with the sun until it rises again the next morning. अब यहाँ पर भी शेपर्ड ने बड़ी चालाकी से उत्तर दिया कि आपको सूर्योदय के साथ उठना होगा और सूर्य के साथ ही आपको राइड करते हुए पृथ्वी पर की परिक्रमा करनी होगी।
Until it rises again the next morning, जब तक कि सूरज फिर से उग करके यहाँ अगली सुबह को नहीं उगता है। As soon as you do that, आप जैसे ही इस चीज़ को कर लेंगे, you will find that you have ridden round the world in 24 hours. आप जैसे ही इस चीज़ को कर लेते हैं तो आप पाएँगे कि आपने 24 घंटे में ही पूरी दुनिया का चक्कर लगा लिया है। यानी आपको सूरज के साथ उठ करके सूरज जैसे जैसे बढ़ते जाएगा आगे, वैसे वैसे आपको बढ़ते जाना है और इस पूरी दुनिया का चक्कर आप लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा उत्तर था उसका। King John, the king laughs again, और ये आंसर सुन करके और जोर जोर से राजा हंसने लगते हैं। इंडीड, जरूर। I did not think that it could be done so soon, और मुझे नहीं लगता है कि ये इतनी जल्दी हो पाएगा। You are not only witty but you are wise, तुम चालाक ही नहीं बुद्धिमान भी हो। And we will let this answer pass, और हम लोग इस जवाब को भी मान लेते हैं। चलो। And now comes my third and last question, अब आता है मेरा तीसरा और अंतिम सवाल। What do I think, मैं क्या सोचता हूँ? तो फिर इस पर शेपर्ड ने कहा, that is an easy question, ये तो बहुत आसान सा सवाल है। You think that I am the Abbot of Canterbury, आप ये सोच रहे हैं, आप ये सोचते हैं कि मैं कंटेबरी का अबॉट हूँ। But to tell you the truth, लेकिन आपको मैं सच बताऊं, I am only his poor shepherd, मैं सिर्फ उनका बेचारा चरवाहा हूँ। And I have come to beg your pardon for him and for me, और मैं यहाँ पर आपसे माफ़ी मांगने आया हूँ अपने लिए और मेरे अबॉट सर के लिए भी कि आपके उन तीनों सवालों का जवाब हमारे पास नहीं है। And saying that the shepherd throws off his long gown, और इतना कहते ही कि मैं अबॉट नहीं हूँ, और वो जो अपने शेपर्ड के कपड़ों के ऊपर में अबॉट का लॉन्ग गाउन वो पहन रखा था उसको वो उतार फेंकता है। और ये देख करके the king laughs loud and long, और बहुत ही देर तक और बहुत जोर जोर से राजा हंसने लगते हैं। फिर king John कहते हैं, मेरी फेलो, तुम बहुत ही अच्छे हंसमुख इंसान हो। You are and you shall be the Abbot of Canterbury in your master's place.
कंटेबरी का अबॉट तो तुम्हें होना चाहिए था, अपने मास्टर की जगह पर, अपने मालिक के जगह पर। The shepherd ने कहा, O king, that is not possible. ओ महान राजा, ये मुमकिन नहीं है। For I can neither read nor write, क्योंकि मैं ना ही पढ़ सकता हूँ ना ही मैं लिख सकता हूँ, यानी कि मुझे पढ़ना लिखना नहीं आता है। king John ने कहा, वेरी वेल, चलो ठीक है, बहुत अच्छा। I will give you something else to pay you for this merry joke. और ये इतना सुंदर सा मजाक करने के लिए मैं तुम्हें कुछ दूंगा और कुछ दूंगा। I will give you four pieces of silver every week as long as you live. मैं तुम्हें चार टुकड़ा चांदी का, चांदी का चार कॉइन्स मैं हर सप्ताह तुम्हें दूंगा जब तक तुम जीवित रहोगे। And when you get home, और जब तुम अपने घर पहुंचो, you may tell the old abbot that I have pardoned him because of you. और तुम अपने घर पहुंच करके अपने अबॉट से कहना कि मैंने उसे माफ़ कर दिया है सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी खातिर। तो बच्चों, ये कहानी कैसी लगी? बहुत ही इंटरेस्टिंग ना। इस कहानी में हमने ये जाना कि हमें बुद्धिमान होने के साथ-साथ हमें चालाक भी होना चाहिए। जिस तरह से ये शेपर्ड था, शेपर्ड खुद को मूर्ख समझता था वो, क्योंकि उसे पढ़ना लिखना नहीं आता था, लेकिन उसके बाद भी कितनी चालाकी और कितनी बुद्धिमानी से उसने अपने अबॉट का सर कटने से बचा लिया। और इस कहानी में आ, हमने ये भी सीखा कि किस तरह से हमें सही समय पर अपना बुद्धिमानी का इस्तेमाल करके, भयभीत ना हो करके, नर्वस ना हो करके हम किसी भी प्रॉब्लम से, किसी भी मुसीबत से निकल सकते हैं, है ना बच्चों? तो इस तरह हमारी इस नाटक का कर्टन डाउन होता है। Thank you बच्चों।